हेलो स्टूडेंट, आज की क्लास में मैं आप लोग के लिए कंप्यूटर के अलावा एक नया सब्जेक्ट का एक टॉपिक लेकर आया हूँ। आज मैं मैथ क्वांटिटिव एप्टीट्यूड का कार्य और समय का भाग एक लेके आया हूँ। देखिए, आप किसी भी कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें जो है आपका गणित एक कंपलसरी सब्जेक्ट है। तो गणित का होना अनिवार्य हो गया, चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, रेलवे, बैंकिंग, व्यापम या PSC के C-SAT में भी गणित का क्वेश्चन रहता ही है। तो बिना गणित के आप जो है कोई भी कंपटीशन एग्ज़ाम क्रैक कर ही नहीं सकते। तो इसमें मैं जो है आज जो है आपका ये फर्स्ट डे है जिसमें मैं गणित का लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो मैंने कार्य और समय टॉपिक को पहले लिया हुआ है, इजी टॉपिक से स्टार्ट कर रहा हूँ मैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखिए, पहला क्वेश्चन में मैंने लिया हुआ है कि किसी काम की बात हो रही है। देखिए कि ए किसी कार्य को दस दिन में समाप्त कर सकता है और बी अकेला उसी कार्य को बीस दिन में समाप्त कर सकता है। तो यदि दोनों को एक साथ काम कराया जाए तो कितने दिन में काम समाप्त होगा। देखिए, कार्य और समय का जो टॉपिक है तो मैं बता दूं, जब भी हम किसी कार्य को करते हैं तो उसके लिए हमको क्या चाहिए, उस कार्य को करने के लिए हमको क्षमता की आवश्यकता होती है और क्षमता के साथ साथ हमें हमारे पास समय होना चाहिए। तो क्षमता और समय जो है एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होता है। व्युत्क्रमानुपाती का मतलब होता है कि यदि आपकी क्षमता ज़्यादा है तो आपको समय कम लगेगा, ठीक है। और यदि आपको समय ज़्यादा लग रहा है मतलब आपकी क्षमता कम है, मतलब वो दोनों एक दूसरे के अपोजिट है, ठीक है। तो देखिए देखिए हम लोग जो है पहले क्वेश्चन में मैंने बात की कि दो अलग-अलग व्यक्तियों से मैं एक ही काम को कराने की बात कर रहा हूँ। तो यदि ए करता तो उसको बीस दस दिन लगने वाला था, बी करता तो बीस दिन लगने वाला था, और दोनों मिलकर करेंगे तो ऑब्वियस है कि आपका जो आंसर आने वाला है वो दस से कम आएगा, क्योंकि भाई ए अकेले ही दस दिन में कर ले रहा है तो जाहिर सी बात है जब बी मिल जाएगा तो जो है दस दिन से आंसर कम आने वाला है। तो ऑब्जेक्टिव में क्या होगा, जब आपके पास ऑप्शन रहेगा तो आप यहीं से पकड़ लेंगे कि आंसर जो है भैया दस से कम आने वाला है, ठीक है। तो ऑप्शन देख के अगर दस से ज़्यादा वाला ऑप्शन रहेगा वो वैसे एलिमिनेट हो जाएगा। अब बात करेंगे कि आ, पहले मैं क्या करता हूँ, एक शॉर्टकट ट्रिक बताता हूँ जिससे आप एकदम आसानी से इस क्वेश्चन को विद इन थर्टी सेकेंड हल कर लेंगे। लेकिन इसके लिए भी एक कंडीशन है कि ये केवल और केवल जब दो व्यक्ति की बात होगी वहीं पे इस ट्रिक को आप अप्लाई करेंगे।
देखिए दो व्यक्ति है, पहला ए है दूसरा बी है, और दोनों को साथ में काम कराया जा रहा है, तो दोनों को गुणा करके आपको क्या कर देना है, दोनों को जोड़ के एक दूसरे से भाग कर देना है। देखिए पहले व्यक्ति का मान गुणा दूसरे व्यक्ति का मान और भाग कर देना है आपको पहले व्यक्ति के मान में दूसरे व्यक्ति के मान को जोड़ के। ठीक है, तो मैंने कहा दस गुना बीस बटे में दस धन बीस, इस प्रकार से आपका हो जाएगा दस बटे बीस और ये हो जाएगा आपका तीस, ये जीरो जीरो कट जाएगा, आपका आंसर बचेगा बीस बटे तीस। आपका आंसर यहीं पे समाप्त हो गया। अब इसको बटे के रूप में तो दिन में कन्वर्ट करेंगे तो तीन छक्के अट्ठारह, छः सही दो बटे तीन आपका दिन, इसमें आपका काम समाप्त हो जाएगा। तो यहाँ पे भैया देखिए समझने वाली बात यह है कि दोनों व्यक्ति साथ में काम कर रहे हैं, इसीलिए हमने उनके मानों को यहाँ पे जोड़ दिया है। ठीक है, एक बनाता एक बिगाड़ता, डिफरेंट का अलग अलग होता तब हम उसको घटा देते। तो ये तो हो गई बात तीस सेकंड बनने बनने के लिए। अब हम थोड़ा सा एक और तरीका है, क्योंकि मैं ये जो दूसरा ट्रिक बता रहा हूँ उसमें आपके चाहे दो व्यक्ति काम करे, तीन व्यक्ति काम करे, आदमी आएगा कुछ दिन करेगा भाग जाएगा, कुछ काम को एक करेगा फिर रुक जाएगा फिर भी करेगा, इस प्रकार बहुत सारे क्वेश्चन Time And Work में आता है। तो सभी प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व करने का सिर्फ एक ही ब्रह्मास्त्र है, सिर्फ ये वाला ट्रिक याद रखिए और सारे क्वेश्चन ऑटोमेटिक बनना शुरू हो जाएगा। इस ये किसी स्पेशल केस के लिए नहीं है, ये जो मैं दूसरा ट्रिक बता रहा हूँ वो आपको सभी जगह काम आने वाला है। तो सबसे पहले आप क्या कर लीजिए, देखिए हमने कहा कि भैया ए और बी का हमारे पास क्या दिया हुआ है, दिन दिया हुआ है। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है ए किसी काम को दस दिन में कर रहा है, बी बीस दिन में कम कर रहा है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको इन दोनों का एलसीएम निकाल लेना है। क्या करना है आपको, इसका एलसीएम निकालना है। दस और बीस का आपको लघुत्तम निकालना है। तो मैं आपको आज तक आपने जो भी लघुत्तम निकालने का तरीका देखा होगा उससे मैं आपको सबसे आसान तरीका बता रहा हूँ। जो बड़ा है उसको आप पकड़ लीजिए, इन दोनों में से बड़ा कौन है, ट्वेंटी। अब जो एक अंक छूट गया है उसका पहाड़ा पड़ी और देखिए क्या उस पहाड़े में जो दूसरा अंक है वो आ रहा है क्या। कहने का मतलब है दस और बीस था तो दस और बीस में बड़ा कौन है, बीस है। मैंने बीस को पहले क्या कर लिया, उसको एक संभावना है कि ये लघुत्तम समापवर्तक हो सकती है, इसलिए मैंने उसको क्या कहा, उसको मैंने हाईलाइट कर लिया। अब जो अंक छूट गया उसका पहाड़ा पढ़िए और देखिए क्या उसके पहाड़े में वो अंक आ रहा है क्या आ रहा है। हाँ तो फिर भैया वही उसी को आप लघुत्तम बना लो। यदि नहीं आता तो क्या होता, उसको मैं अगले क्वेश्चन में बना के दिखाऊंगा। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, अब यहाँ पे आपको देखना है कि भैया आपकी क्षमता, आप किसी काम को दस दिन में कर सकते हैं, और आपको ये जो निकला इसी को आपको समझना है पूरा काम, इतना ही काम आपको करना है, इतना ही काम आपको करना है पूरा काम, ठीक है। तो यदि 10 दिन में आप 20 काम को पूरा कर रहे हैं, मतलब आपकी क्षमता कितनी हुई, 10 दिन में 20 काम, तो 10 दूना 20, मैं आप लिख देता हूँ 2। उसी प्रकार से बी जो है 20 दिन लग रहा है उसको इस काम को करने में, तो भैया 20 का पढ़ो, 20 एकम 20, मतलब ए की क्षमता 2 है और बी की क्षमता कितनी है, 1 है। क्लियर है यहाँ तक? अब देखिए चूंकि मैं दोनों को ए और बी को यदि एक साथ काम कराऊंगा भाई, तो ए 2 करेगा, बी 1 करेगा, मतलब दोनों मिलकर कितने करेंगे, 3 करेंगे। समझ रहे हैं, ए और बी दोनों मिलकर एक दिन में कितने काम करेंगे, 3 काम करेंगे। जबकि मुझे कितना, मुझे क्या करना है, अब भैया देखो पूरा काम हमारा कितना था, हमारे पास पूरा काम है कितना, हमारे पास है टोटल 30 काम, जिसको मुझे इन दोनों से कराना है। देखिए यहाँ पे मेरा क्या है, लघुत्तम 20 आया हुआ है, ए की क्षमता 2 है, बी की क्षमता 1 है, और दोनों मिलकर करेंगे तो 3 काम करेंगे। तो कुल कार्य कितना है, 20 है। और एक दिन का कार्य कितना है, तो जब ए और बी दोनों मिलते हैं तो एक दिन में कितना काम करते हैं हमारा, 3 काम करते हैं। तो बीस बटे तीन इस प्रकार से आपका आ जाएगा छः सही दो बटे तीन दिन में जब ए और बी काम करेंगे एक साथ तो आपका काम समाप्त हो जाएगा। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक और सेम क्वेश्चन है, आप ध्यान से देखते रहिए, आप आसानी से बनना स्टार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा देखिए, हमने कहा कि ए और बी अलग-अलग किसी काम को 10 और 20 दिन में, देखिए ए से कराऊंगा तो 10 दिन में करेगा, बी से कराऊंगा तो वो 15 दिन में करेगा। चूँकि देखिए यहाँ पे दो व्यक्ति की बात हो रही तो बिल्कुल मत सोचिए, दोनों को गुणा करिए और दोनों को जोड़ दीजिए, 15 10 25 हो जाएगा। यहाँ पे देखिए पाँच पंचा पच्चीस, पाँच तिया पंद्रह और यहाँ से पाँच दूना दस, ऊपर है बच गया भैया दो और इधर से तीन और दो तिया छः, तो आपका आंसर आ जाएगा छः दिन। देखिए आपको तीस सेकंड में भी नहीं लगेगा, आपका क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आपके पास एक और तरीका है, आप इस तरीके से ट्राई करिए। देखिए क्या करिए, आप सबसे पहले नोट कर लीजिए कि आपके पास क्या क्या है। तो मेरे पास है भाई ए क्या है, दस दिन में काम करता है और बी पंद्रह दिन में। तो मैं क्या करूँगा अब यहाँ पे दोनों का लघुत्तम निकालूंगा। फिर से वही तरीका है, मैंने क्या कहा कि जो भी आपका बड़ा वाला अंक है उसको पकड़िए और दूसरे अंक से पहाड़ा पढ़ के देखिए क्या दस के पहाड़े में पंद्रह आता है क्या नहीं। तो मैं लघुत्तम जो है पंद्रह नहीं ले सकता। तो अब इसको क्या करना है, पंद्रह का दो गुना करो, पंद्रह दूना तीस। अब चेक करो दस के पहाड़े में तीस आता है क्या, अब वैसे आता ही है। तो यहाँ पे हो जाएगा भैया तीस आपका लघुत्तम। अब यहाँ पे देखिए ये क्या हो जाएगा ए का, अब आपका तीस लघुत्तम आ चुका है। अब हम क्या करते हैं आगे देखते हैं।
तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका कि यहाँ पे हमारा जो है ए और बी का लघुत्तम आ गया है तीस, मतलब अब देखिए ए की क्षमता कितनी हो गई दस तिया तीस और बी की क्षमता हो गई पंद्रह दूना तीस। देखिए दस तिया तीस मतलब ए एक दिन में तीन काम करेगा और बी एक दिन में दो काम करेगा। अब यदि हमारे क्वेश्चन के हिसाब से हमको तो इनको क्या करना है, साथ में काम कराना है, तो साथ में काम करेंगे तो तीन और दो पाँच काम होगा एक दिन में। एक दिन में कितने काम करेंगे, पाँच काम करेंगे। लेकिन मुझे कितने काम कराने हैं, मेरा पूरा काम कितना है, जो आप लघुत्तम निकालेंगे ना वही आपका क्या होगा, पूरा काम होगा, उतने ही काम को आपको कराना रहेगा। तो पूरा काम है मेरा तीस, और जबकि एक दिन में दोनों मिलकर कितने काम करते हैं, पाँच काम करते हैं। देखिए पाँच छक्का तीस, मतलब छः दिन में आपका काम जो है वो समाप्त हो जाएगा। ठीक है क्या। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमने व्यक्ति की संख्या को बढ़ा दिया। अब हम बात करेंगे दो नहीं तीन व्यक्तियों की बात करेंगे, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे मैंने पहले ही कहा है, ये जो तरीका है ब्रह्मास्त्र है, आप दो नहीं चार नहीं पाँच व्यक्ति लगा लीजिए, आपका आप इसी तरीके से बनाइएगा, आप बिल्कुल जो है आपका तीस सेकंड में आपका जो है क्वेश्चन बनेगा गारंटी के साथ। सबसे पहले आपको क्या काम कर लेना है भैया कि आप जो है तीनों में से जो सबसे बड़ा अंक है उसको पकड़ लीजिए। मेरा सबसे बड़ा अंक क्या है, तीस है। अब देखिए दस के पहाड़ा में तो तीस आ जाएगा, लेकिन बीस के पहाड़ा में तीस नहीं आएगा, इसीलिए मुझे क्या करना पड़ेगा, अब मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, दो गुना पकड़ना पड़ेगा। तो तीस का दो गुना होता है मेरा साठ। अब देखिए दस के पहाड़ा पढ़ दीजिए, देखिए दस छक्का साठ आ जाएगा, बीस का पहाड़ा पढ़िए बीस तिया साठ आ जाएगा, और आपका सी जो है आपका तीस है तो तीस दूनी साठ हो जाएगा। इस प्रकार यदि मैं देखूँ तो तीनों का द्वारा एक साथ कितना काम हो जाएगा, छः तीन नौ और दो ग्यारह, मतलब ग्यारह काम वो एक साथ करेंगे एक दिन में। ठीक है, तीनों को यदि हम एक साथ काम में लगा दें तो ग्यारह काम होगा, लेकिन मुझे ग्यारह काम, ये तो एक दिन का है ना, मुझे पूरा काम कितना है, तो मैंने कहा पूरा काम कितने दिन में होगा, मतलब कितने दिन में समाप्त करेंगे यदि वो एक साथ काम करें, तो फार्मूला आपका क्या है, पूरा काम बटे एक दिन का काम। तो पूरा काम बटे एक दिन का काम, तो देखिए ग्यारह पंच पचपन, पाँच बटे ग्यारह दिन में आपका काम समाप्त हो जाएगा। ठीक है क्या, ठीक है, लघुत्तम क्या आएगा मेरा, साठ आएगा, और यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा, देखिए दस छक्का साठ, बीस तिया साठ और ये तीस दूना साठ, मतलब ए की क्षमता छः, बी की क्षमता तीन, सी की क्षमता दो, और कुल मिला के जब तीनों एक साथ काम करेंगे तो हमारा हो जाएगा ग्यारह काम। और जब मैं इनसे कहूँ कि भैया पूरे काम को कर दो तो ये हो जाएगा आपका साठ बटे ग्यारह, इस प्रकार से आ जाएगा आपका पाँच सही पाँच बटे ग्यारह दिन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
अब देखिए क्वेश्चन में थोड़ा सा आ, कुछ परिवर्तन लाते हैं। ए बी का क्षमता दिया हुआ है। ए किसी काम को देखिए क्या कहता है कि ए किसी काम को दस दिन में कर देगा, बी उसी काम को पंद्रह दिन में कर देगा और सी उसी काम को तीस दिन में ख़त्म कर देगा। अच्छा, एक क्वेश्चन मैंने और उसी को रिपीट कर दिया है, चलिए इसको भी देख ही लेते हैं साथ। अब तीनों को एक साथ कराइए बोल रहे हैं, तीनों को एक साथ कराइए तो उसी काम को कितने दिन में ख़त्म करेंगे, तो देख लेते हैं कैसे रहेगा। तो सबसे पहले आप क्या कर लीजिए, पहले तीनों का लघुत्तम निकालिए। तो तीनों का लघुत्तम में देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए सबसे बड़ा अंक कौन सा है मेरा, थर्टी है, तो मैं थर्टी को पकड़ता हूँ। देखिए दस के पहाड़े में भी तीस आता है और पंद्रह के पहाड़े में भी तीस आता है, तो आपको ज़्यादा नहीं सोचना है, आपका लघुत्तम क्या हो जाएगा, तीस, थर्टी हो जाएगा आपका लघुत्तम। अब देखिए क्या करिए, ए की क्षमता कैसे निकालते हैं भाई, दस दिन में कर रहा है और तीस काम को कर रहा है, मतलब ऑब्वियस है दस तीस तीस, ये पंद्रह दूना तीस और ये हो जाएगा आपका तीस एकम तीस, मतलब ए एक दिन में तीन काम करेगा, बी दो काम करेगा और सी एक काम करेगा। तो तीनों को अगर मिला दे तो तीन दो पाँच और एक छः काम करेंगे। इस प्रकार से पूरा काम बटे एक दिन का काम, तो छः पंचा तीस आ जाएगा। ठीक है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे तीस, यहाँ पे तीन, दो और एक, कुल मिला के छः काम, पूरा काम कितना है आपका तीस और एक दिन का कार्य है हमारा छः, तो आपका हो जाएगा पाँच दिन में पूरा काम समाप्त। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि ए और बी अलग अलग किसी काम को दस और पंद्रह दिन में समाप्त। देखिए सभी क्वेश्चन लग एक जैसा रहा है, लेकिन आप क्वेश्चन को पॉज करके एक बार पढ़िए। ए और बी का अलग अलग दिया हुआ है, दोनों मिलकर काम शुरू कर रहे हैं। क्वेश्चन में देखिए मैंने परिवर्तन लाया हुआ है, दोनों मिलकर काम शुरू तो कर रहे हैं, लेकिन काम शुरू करने के चार दिन बाद एक काम छोड़कर चले गया है। चार दिन बाद एक काम छोड़कर चले गया है, शेष काम बी द्वारा किया जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ए और बी की सबसे पहले हमको सबसे पहला काम है आप क्षमता निकाल लीजिए भाई, क्षमता निकालिए, भले वो साथ में काम करे या ना करें, कोई चार दिन करे कोई तीन दिन करे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमको क्षमता पता होना चाहिए। क्षमता निकालने के लिए क्या तरीका है देख लीजिए, लघुत्तम निकालना आप सीख गए होंगे। पंद्रह देखेंगे, पंद्रह बड़ा है, पंद्रह पहाड़ा में पंद्रह दस के पहाड़े में नहीं आते, इसलिए दो गुना करिए, पंद्रह दूना तीस करिए, तो ये हो जाएगा आपका तीस लघुत्तम आ जाएगा। तो ये हो जाएगा दस तीया तीस और ये हो जाएगा पंद्रह दूनी तीस, मतलब ए की क्षमता हो गई मेरी तीन और बी की क्षमता हो गई मेरी दो। ठीक है, और जब दोनों साथ में काम करेंगे भैया तो तीन और दो यहाँ पे हो जाएगा पाँच। ठीक है क्या, तो चलिए अब हम लोगों ने ए और बी की क्षमता निकाल लिया। तो ए और ए की क्षमता कितनी हो गई है, ये हमारी तीस थी, ये तीन है, ये दो है, ठीक है, दोनों मिलके काम करेंगे तो तीन और दो पाँच काम करेंगे। अब देखिए क्वेश्चन में मैंने क्या कहा था कि दोनों ने क्या किया, काम तो साथ में ही शुरू किया था ना, चार दिन तक तो काम किए, चार दिन बाद भगा ना भाई। तो जब चार दिन तक साथ में रहेगा तो चार दिन में कितना काम करेगा, देखो पाँच, एक दिन में पाँच कर रहे हैं, एक दिन में पाँच, तो चार दिन में कितना, तो पाँच चौक बीस काम करेंगे। ठीक है, एक दिन में पाँच काम, चार दिन तक साथ में रहे तो बीस काम कर लिए। अब देखिए करना था कितना मुझे, ये मेरा पूरा काम है भाई ना, मुझे करना था तीस काम और अभी तक मेरा कितना काम हुआ है, बीस काम, तो शेष कितना बच गया, तो शेष बच गया मेरा दस काम। अब ए तो चले गया, दो बंदे ने काम शुरू किया था ए और बी, ए भग गया, बचा कौन, बी बच गया, तो दस काम को कौन करेगा, बी करेगा, ऑब्वियस है। अब देखिए बचा है मेरे पास दस काम और करने वाला है बी, और बी की क्षमता कितनी है भाई, तो ये देखिए बी की क्षमता मेरी यहाँ पे देख लीजिए, बी की क्षमता है मेरी दो, बी की क्षमता कितनी है, दो है। यहाँ पे देखिए बी की क्षमता दो है, तो बचा हुआ काम बटे क्षमता, तो मेरा हो जाएगा ये दो पंचे दस। तो बी द्वारा पूरा काम कितने दिन में समाप्त हुआ, देखो यदि शेष काम को देखिए क्वेश्चन का अलग अलग रहता है भाई ना, मैंने इस क्वेश्चन में पूछा है तब शेष काम को बी द्वारा किया जाता है तो पूरा काम कितने दिन में होगा, पूरा काम जानना चाहता है भाई, तो चार दिन तक तो हमारा दोनों थे और अंतिम के पाँच दिन में केवल और केवल बी था, तो पाँच चार नौ दिन में आपका पूरा काम समाप्त होगा। यदि क्वेश्चन पूछता है कि शेष काम को बी कितने दिन में करेगा, तो शेष काम को कितने दिन में किया, ये शेष काम था भाई ना आपका, ये शेष काम को पाँच दिन में करेगा और पूरा काम होगा पाँच चार नौ दिन में। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे मैं इसको फिर से रिपीट करता हूँ, इसका लघुत्तम आएगा तीस, ये हो जाएगा तीन, ये हो जाएगा दो, टोटल मिला के हो जाएगा पाँच। जब साथ में करेंगे तो बीस कम होगा, शेष काम आपका दस है, दस को बी करेगा तो भैया दस काम को बी अपनी क्षमता से करेगा, बी की क्षमता है दो, तो आंसर आ जाएगा आपका पाँच दिन। इस प्रकार से पूरा काम लगेगा। ये देखो यहाँ से चार दिन और यहाँ से आपका पाँच दिन, तो पाँच चार नौ दिन। ठीक है, पूरा काम नौ दिन में, शेष काम पाँच दिन में। ये हो गया आपका शेष काम। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका कि ए और बी अलग अलग किसी काम को दस और बीस दिन में समाप्त करते हैं, दोनों मिलकर काम शुरू करते हैं। सेम वैसी है, देखिए कि भैया दस और बीस दिन हमारे पास यहाँ पे क्या है कि ए और बी का है, तो चलिए शुरू करते हैं। ए और बी का लघुत्तम आसान है। ए और बी का हमारा कितना आ जाएगा? लघुत्तम बीस आ जाएगा, क्योंकि दस के पहाड़े में बीस आ रहा है। तो ए की क्षमता हो जाएगी दो और बी की क्षमता हो जाएगी एक। तो दो और एक तीन, दोनों मिलकर काम कितने दिन में करेंगे? तीन दिन में। सॉरी दो, ए, दोनों की क्षमता कितनी हो जाएगी? टोटल तीन। क्षमता है कितनी? तीन। और साथ में कितने दिन काम कर रहे हैं? चार दिन। तो तीन चौक बारह। तो यहाँ पे कितना हो गया मेरा? बारह काम। बारह काम हुआ है और करना कितना था? बीस काम। बीस काम में से बारह काम हो गया तो बचा कितना? आठ काम। और ए भाई साहब तो चले गए, ए काम छोड़कर चले गया, तो बचा कौन? सिर्फ और सिर्फ बी। तो भैया अब देखिए बचा है हमारा आठ काम और बी अपने क्षमता से करेगा तो बी की क्षमता कितनी है? एक। ये हमारी क्या है? शेष काम है ना, ये ये हमारा शेष काम है आठ काम और बी की क्षमता है एक, तो एक अट्ठो आठ दिन लगेगा। तो देखिए मैंने क्वेश्चन दो तरीके से पूछा है। पहला कि पूरा काम कितने दिन में होगा, तो देखो भाई चार दिन इधर और आठ दिन इधर, तो पूरा काम हो जाएगा आपका आठ चार बारह दिन में। और दूसरा क्वेश्चन मैंने पूछा हुआ है कि शेष काम को, बचा हुआ काम को बी कितने दिन में करेगा, तो बचा हुआ काम होगा, दूसरे का आंसर हो जाएगा आठ, ये सेकंड का आंसर है आठ बचा हुआ, और पहला पूरा काम पूछ दिया भाई तो चार प्लस आठ बराबर बारह दिन लगेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये थोड़ा अलग प्रकार का क्वेश्चन है, अब इसको ध्यान से समझिएगा। ए किसी काम को कितने दिन में? बारह दिन में। ए किसी काम को बारह दिन में और ए और बी दोनों एक साथ मिलकर उसी काम को आठ दिन में। देखिए ए और बी साथ में करते हैं तो आठ दिन लगता है और अकेले करता है तो बारह दिन लगता है। भाई जाहिर सी बात है दो जन मिल जाएंगे तो कम दिन तो लगेगा ही लगेगा। आप बस बने रहिए उसी तरीके से जो मैंने ब्रह्मास्त्र कहा है आपको। देख लीजिए दो अलग अलग हमको दिया गया है दिन, हमारा काम वही है कि हम जो बड़ा अंक है बारह उसको पकड़ते हैं। आठ के पहाड़े में बारह नहीं आता है इसलिए मैं बारह दूना चौबीस करूँगा। अब देख लीजिए आठ तिया चौबीस हो जाएगा और ये बारह दूना चौबीस हो जाएगा। मतलब यहाँ पे देखो ए किसी काम को, मतलब ए की क्षमता दो है, ए की क्षमता कितनी है? दो आया, और ए के साथ यदि मैं बी को मिला दूं तो हो जाता है तीन। अरे भाई ए का मान दो है, बी का मान मुझे नहीं पता है, तीन है, तो दो में मैं क्या जोड़ दूं कि तीन हो जाए भाई? ये आप पक्षांतर करके इधर भेज दो तो पता चल जाएगा बी का मान कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा भाई। क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे? एक हो जाएगा भाई। ठीक है, बी की क्षमता, ए का क्षमता दो है, ए बी की क्षमता तीन है, तो ऑब्वियस है बी का मान तो एक ही होगा ना। तो बी का एक दिन का कार्य कितना हो जाएगा? एक। एक काम करता है वो। अब देखो क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा था कि बी अकेला इस कार्य को कितने दिन, अरे भाई पूरा काम मेरा चौबीस है और बी से कराऊंगा तो बी की क्षमता कितनी है, एक है, एक दिन में एक काम करता है, तो चौबीस काम वो कितने दिन में करेगा, चौबीस दिन में, एक दिन में एक काम, तो चौबीस दिन में चौबीस काम, तो आंसर क्या जाएगा आपका, चौबीस। यहाँ पे समझने वाली बात बात ये थी यहाँ पे कि ए और बी की क्षमता तीन है, ए की क्षमता दो है, तो क्या होगा, ठीक है। जैसे बिना टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं करना है अपने को, ये देख लीजिए, ये देखिए आठ इसका करेंगे तो हमारा चौबीस आया, इधर हमारा तीन आया, दो आया, तो हमारे यहाँ बी का मान एक हो गया, है नहीं। अब आप बी से कराना चाहते हो तो पूरा काम मेरा चौबीस था और मेरी बी की क्षमता कितनी है, एक है, तो ये हो जाएगा मेरा चौबीस दिन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं, सेम वैसी क्वेश्चन है ये भी, ए किसी काम को कितने दिन में, बहत्तर दिन में, और जबकि यदि हम उसको बी के साथ मिलकर काम करने के लिए कहें तो कितने दिन में करता है, अट्ठारह दिन में। अब देखिए अट्ठारह और बहत्तर में बड़ा मेरा बड़ा है, फिर मैं देखूंगा कि अट्ठारह के पहाड़े में बहत्तर आता है कि नहीं आता है, आता है अट्ठारह चौके, तो ये मेरा सेवेंटी टू हो जाएगा आपका एलसीएम। तो देखिए अट्ठारह चौके बहत्तर, और जबकि ए का मान कितना हो जाएगा, बहत्तर एकम बहत्तर। मतलब भैया देखिए ए काम करता है, ए की क्षमता एक है और ए प्लस बी की क्षमता कितनी है, चार है। तो भैया देख लो एक में मैं क्या जोड़ूं कि वो चार हो जाए, हैं? या आप पक्षांतर कर लो, तो बी का मान कितना आ जाएगा यहाँ पे, तीन आ जाएगा। बी का मान तीन आ गया, मतलब बी एक दिन में कितना काम करेगा, तीन काम करेगा। अब उसने को कहा बी को अकेले कराइए, क्या कहा आपने, बी से अकेले कराइए पूरे काम को। तो भैया अकेले करेगा तो पूरा काम बटे बी द्वारा कराना है, तो बी का काम है तीन से करेगा, तीन से भाग दे दो, है नहीं। तो जब तीन से भाग दोगे आप तो फिर क्या हो जाएगा आपका, ये तीन से भाग दोगे तो तीन दूना छः, तीन चौक बारह, तो चौबीस दिन में आपका बी जो है काम को खत्म कर देगा। तो ये था आज हमारा पहला दिन था, तो मैंने आठ ही क्वेश्चन लिया हुआ है। तो मैं आ, आ, यदि आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है भाई कि यदि आप लोगों को मेरा क्लास यदि अच्छा लगा तो आप कम से कम कमेंट्स करके बताइए, जिससे मैं ये समझ सकूं कि मैं मैथ पे जो है आगे मेहनत करूं कि नहीं करूं और लेक्चर रिकॉर्ड करूं कि नहीं करूं। तो आप कम से कम लाइक और कमेंट करके बताइए कि आ, मैं मैथ का ये जो सीरीज़ है उसको कंटिन्यू करूं कि नहीं करूं। तो उसके लिए मैं टारगेट सेट करके रख रहा हूँ कि यदि मुझे आ, कम से कम मैं सौ लाइक यदि मुझे मिलता है तो अभी मैं इसका जो है पार्ट टू लेके आऊँगा। वो एक प्रकार से एक हिंट रहेगा कि आप लोगों को मेरा लेक्चर जो है वो पसंद आ रहा है, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। लाइक करिए, कमेंट करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।